हलो बच्चों अभी देखो ए सच्चे मित्र की कहानी को हम आगे बढ़ा आते हुए पांचवे नंबर चित्र पे बताते हैं अभी देखो उसमें कवे ने बताया कि हीरन को सिकारी के सामने भागते हुए जाओ और शिकारी तुम पर ललचेगा और इस तरह से ओ खर्गोश को नीचे रखके सिकारी तुम्हारी तरफ धवड़ेगा और तब मैं खर्गोश को छुड़ा लूगा अभी देखो इधर सिकारी हीरन की तरफ भाग रहा है तो कवे आ गया है खर्गोश की तरफ और खर्गोश का बैग जो है धीरे धीरे खोल दे रहा है खरगोष जिसमें बंद है वो बैग को धीरे धीरे खोल दे रहा है अब इधर देखो सिकारी उधर भाग रहा था हिरन को पकड़ने के लिए इधर कवे ने खरगोष का बैग छोड़ दिया है और खरगोष निकल के बाग गया है अभी यहाँ पे सिकारी उधर हो गया शिकारी रोने लगा कि मैंने हिरन को पकड़ने के लिए जो प्रयास किया हिरन तो पकड़ नहीं पाया खरगोष भी मेरे हाँ से गया इस थंग से अभी यह देखो तीनों मित्र हैं जो कववा और हिरन और खरगोष जन्गल में मजा ले रहे हैं कि हम लोग आजाद होगे खरगोष को छुडा के कववा जो है और हिरन जो है ओ खुसी से दवन रहे हैं खुसी से घूम रहे हैं कि बता रहे हैं कि मैं सिकारी के जाल से मैंने खर्पोस को छुडा लिया, अपने मित्र को छुडा लिया, अब ही तीनों जन्द साथ में रहेंगे, इस धन्द से यह भी कहानी का भाग यही पर खत्म होता है, चलो तब आभी तुम लोगों क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक झाल झाल